असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स आज हम भुक में गिवन है एक्टिविटी 12.4 इस एक्टिविटी को अब्जर्व करेंगे पेज नबर 48 पर ये एक्टिविटी गिवन है आपने इस एक्टिविटी की मदद से इस कनवेक्स लेंज की फोकल लेंज को एस्टिमेट करना है ये हमारा कॉशन है हाओ कैन वी एस्टिमेट दा फोकल लेंज आफ ऐक्टिविटी और एक्सपरिमेंट सबसे पहले आपने ये करना है कि एक कनवेक्स लेंज को स्क्रीन के सामने एक खास डिस्टंस पर रखना है स्टे किसी दूर कोई object जो window से बाहर कमरे के बाहर window से दूर कोई object हो जरूरी नहीं है कि को ट्री हो कोई बी object हो सकता है उसका image obtain करना है इस screen के उपर अगर आप इस lens को backward और forward move करेंगे तो ये एक image बनाएगा screen के उपर वो जो बाहर दूर object window से बाहर नदर आएगा उस object का image यहाँ screen के उपर बनेगा अगर आप इसकी adjustment करें तो ये एक खास distance पर एक sharp image बनेगा बिलकुल clear दिखाई देने वाला लेकिं ये image inverted होगा बिलकुल उस image के object के जो सामने रखा हुआ है suppose यहाँ tree है यह head इसका up है इसके जो roots वगयरा है वो नीचे जमीन की तरफ है और यहाँ हमारे पास जो image बनेगा वो बिलकुल screen के उपर वो इसकी जो शाकें ब्राचें जो हैं वो उपर की तरफ जबके इसका जो stem वगयरा वो जो जो जड़ें वगयरा होंगी वो जमीन के दर नीचे की तरफ हमें दिखाई देंगी यह जो image बन रहा है जितने distance पर यह image बनेगा इस distance को अगर हम मयर कर लें screen से लेकर इस lens तक वाला distance यह इस lens की focal length मयर हो जाएगी इस तरीके से हम किसी भी lens की estimated focal length को मयर कर सकते हैं और इसके बाद हमारा एक और टापिक है जिसमें power of lens lens की power को डिसकस करना है हमने lens की power reciprocal of focal length of the lens को कहते हैं अगर हम focal length का reciprocal ले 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 यानि उसे invert कर ले तो हमारे पास उस lens की power निकलाती है यहाँ power से मराद यह जो हमने पिछले 9th की class में आपने power का topic पड़ा है rate of doing work is known as power उस से different है यह power of lens से मराद यहाँ उसकी focal length का reciprocal लेना है one over focal length equal to power of lens लेकिं यह यहाँ रखें जब आप reciprocal ले रहे हैं तो focal length को unit क्या होना चाहिए मीटर में होना चाहिए suppose अगर हम इस उपर वाली activity में इस lens की focal length को measure करते हैं और यह 20 cm निकलाता है तो सबसे पहला काम हमारा यह होगा कि हम इस 20 cm focal length को मीटर में convert करेंगे वो आप जानते हैं कि 100 से डिवाइड करने पर वो मीटर में convert हो जाएगा cm से मीटर में बनाने के लिए आपको 100 से डिवाइड करना होता है उसकी वज़े यह है कि 1 मीटर के अंदर 100 cm होते हैं फिर उसके बाद आपने उसका reciprocal लेना है तो जो आपके पास result निकलेगा that is called power of lens unit of power diopter होता है diopter यह unit उस वक्त होता है अगर हम एक focal length किसी lens की 1 मीटर हो और उसका reciprocal length तो हमारे पास जो power निकलेगी वो 1 diopter निकलेगी इसलिए हम कहते हैं 1 diopter equal to per meter इसे आपने per meter रीड करना है मीटर का reciprocal per meter कहलाता है अभी इससे पहले हम पिछले टापिक में discuss कर चुके हैं कि convex lens और concave lens की focal length को भी हमने discuss किया है convex lens की focal length positive होती है इसलिए उसकी power को भी हमें positive power count किया जाता है और concave lens की जो focal length है वो negative होती है इसलिए उसकी power को भी negative लिया जाता है अगर आप opticians के पास जाएं तो opticians आम तोड़ पर power of lens को यूज करते हैं जब हमारी glasses वगहरा त्यार की जाती है या हमें एनक वगहरा बनवानी होती है हम opticians के पास जाते हैं तो उन्हें हम number बताते हैं एक खास किसम का number बताया जाता है कि मेरी एनक का number one number है one point five number की एनक बनानी है two number की एनक बनानी है वो जो हम number बता रहे होते हैं actually that is power of lens two diopter, one diopter, one diopter, one point five diopter हम उसको बताते हैं और वो हमारी उसके मताबक lens लगाकर एनक बना देता है इसी तरह अगर किसी की एनक में concave lens लगा होगा तो वो उसके जो power of lens होगी वो negative होगी और उसकी जो numbering होगी lens की वो भी negative होगी one point five के साथ minus का sign भी लगेगा इसी तरह one number की एनक है तो minus one number लगाए जाएगा क्योंकि वो concave lens लगा रहा है अपकी एनक के अंदर ये different दो lens इस्तमाल होते हैं lens के एनकों के अंदर concave lens भी इस्तमाल होता है convex lens भी इस्तमाल होता है दोनों lenses में different situation पर apply किया जाता है कुछ लोगों की short vision defected होती है कुछ लोगों को long vision है वो defected हो जाती है जिसकी वज़ाए से उनको different lens लगाए जाते हैं I think आपने इन दोनों topic contestant कर लिया है इन्शालला आप इसको book में study करें अगर कोई problem हो तो आप question कर सकते हैं शुकरिया अलाफिज